Hello friends, इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे like और unlike vectors. Like vector क्या होता है? Like vectors are vectors with same direction. अगर दो vectors का direction सेम है, तो हम उनको like vectors कहता है. और unlike का मतलब क्या हो जाता है? अनलाइक का मतलब होता है अपोजट डिरेक्शन यहां ध्यान देने वाले बात यह है कि मैगनिट्यूड के बारे में हम कोई बात नहीं कर रहे हैं इसको समझने के लिए मैंने यहां पांच वेक्टर्स ड्रॉ किये हैं अब मैं यहां पर मैंने ग्रुपिंग करी है और पता लगाना चाहता हूं कि हम इन वेक्टर्स को क्या कहेंगे जैसे मेरे पास एक ए वेक्टर है और एक सी वेक्टर है अगर आप ध्यान दें तो दोनों का डिरेक्शन सेम है magnitude equal नहीं है दोनों का डिरेक्शन सेम है तो इन दोनों वेक्टर्स को हम Like Vectors कहेंगे या फिर आप इनको Parallel Vectors भी कह सकते हो A और C Like Vectors है या फिर Parallel Vectors है वही अगर मैं A वेक्टर और B वेक्टर के बारे बात करूँ तो A vector और B vector दोनों का direction भी सेम है और magnitude भी सेम है तो क्योंकि direction सेम है इसलिए like तो है parallel भी है पर magnitude भी equal है अब एक vector के पास क्या होता है एक vector के पास magnitude होता है और direction होता है क्योंकि इन दोनों vectors का magnitude भी बराबर है और direction भी सेम है मतलब दोनों vectors में कोई अंतर ही नहीं है दोनों vectors equal है equal vectors A vector और B vector equal vectors है अब बात करते हैं A vector और E vector की A और E इन दोनों vectors पर अगर आप ध्यान दे तो दोनों का direction opposite है यह इधर जा रहा है और यह उल्टा आ रहा है तो इनको हम unlike vectors कहेंगे या फिर आप anti-parallel vectors भी कह सकते हो वहीं A vector और D vector के बारे में बात करें तो A और D क्या है देखिए A vector और D vector फिर से opposite direction में है इसलिए unlike है आप इनको anti-parallel भी कह सकते हो पर एक खास बात यहां क्या है दोनों का magnitude equal है अगर दोनों का magnitude equal है तो आप A vector और D vector को negative vectors कहोगे negative vectors magnitude भी same है और direction opposite है magnitude equal है direction opposite है आप इनको ऐसे भी लिख सकते हो कि A vector is equal to minus D vector अगर magnitude same है और direction उल्टा हो गया तो दोनों vectors एक दूसरे के negative vectors होते हैं